मैं मुकेश जांगिड़ गारंटी लेता हूं कि ये वीडियो देखने के बाद में आपको Drop Factor निकालना आ जाएगा। अगर नहीं आता है तो बेशक मेरे इस यूट्यूब चैनल को अनसब्सक्राइब कर देना। नमस्कार साथियों, मैं मुकेश जांगिड़ आप सभी का स्वागत करता हूं अपने YouTube channel OT Chronicles with Mukesh में। यहां पर इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा Drop Factor कैसे निकालते हैं, वो भी बिना किसी फॉर्मूले के। जी हां, आपको कोई भी फॉर्मूला याद नहीं करना। आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता देता हूं कि मेडिकल सेटअप के अंदर दो प्रकार के आईवी सेट आते हैं, एक तो होता है माइक्रो, एक होता है मैक्रो। माइक्रो सेट के अंदर क्या होता है कि जब छोटी छोटी साठ बूंदें होती है तो वो एक एमएल का निर्माण करती है, या फिर एक एमएल के अंदर साठ बूंदें बनती है। यहीं पर मैक्रो सेट के अंदर इसके मुकाबले बड़ी बूंदें होती है, ये पंद्रह बूंदें जब मिलती है तो एक एमएल का निर्माण करती है, या फिर एक एमएल के अंदर पंद्रह बूंदें ये आईवी सेट बनाता है। ये बात अगर आपको समझ में आ चुकी है तो हम आगे बढ़ते हैं, नहीं तो वीडियो को पीछे करके एक बार इस चीज को समझिए। आगे बढ़ते हैं हम एक एग्जाम्पल के साथ में। एग्जाम्पल के तौर पे हम लेते हैं आईवी मैक्रो सेट, एक लेते हैं हंड्रेड एम एल का एनएस, इसको देना है हमें एक घंटे के अंदर। ये मैक्रो सेट एक एम एल के अंदर पंद्रह बूंदे बनाता है तो सौ एम एल के अंदर कितने बना देगा, पंद्रह गुणा सौ बराबर पंद्रह सौ बूंदे हमारे बन के तैयार हो गई। अब हंड्रेड एम एल के एनएस को भूल जाइए, हमारे पास में बन के तैयार हो चुकी है पंद्रह सौ बूंदे। साठ मिनट के अंदर हमें पंद्रह सौ बूंदे देनी है तो एक मिनट के अंदर कितनी देंगे, पंद्रह सौ बट्टे साठ बराबर ट्वेंटी फाइव ड्रॉप बन के आती है एक मिनट के अंदर। ये आपका आ चुका है आंसर। अब यही एग्जांपल हम लेके चलते हैं माइक्रोसेट के ऊपर। माइक्रोसेट के अंदर एक एम एल के अंदर साठ बूंदे बनती है तो हंड्रेड एम एल के अंदर कितनी बन के आएगी, साठ गुणे सौ बराबर छह हजार बूंदे मिलकर आती है। जब साठ मिनट के अंदर छह हजार बूंदे देंगे तो एक मिनट में कितनी बूंदे देंगे, जल्दी से इस चीज का आंसर आप कमेंट सेक्शन के अंदर मुझे बताइए। अगर आपको ये तरीका पसंद आता है तो मेरे इस यूट्यूब चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर। Thank you, tata, bye bye.